Next question. Uh, question says two condensers, one of capacity C and another of, uh, another of, uh, capacity C by 2 are connected to a V volt battery as shown in the figure. Uh, सवाल ये work done in charging fully both the condensers, uh, will be, और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। नाउ इस सवाल को थोड़ा सा अच्छे से समझेंगे, यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे हम। तो सिनेरियो ये है कि ये आपकी बैटरी और आपके यहाँ दो कैपेसिटर्स, एक की capacity C बाय टू और एक की capacity C, C by two और सी। और सवाल ये है कि कितना वर्क डन करना होएगा आपकी बैटरी को, V volt की बैटरी लगी हुई है, कितना वर्क डन होएगा इनको फुल चार्ज करने के लिए। तो इसको पहले सॉल्व करते हैं। सो यहाँ पे जो आपका सी इक्वलेंट आएगा, C equivalent will be equal to C plus C by two, यानी कि थ्री बाय टू सी। और यहाँ पे आपकी जो एनर्जी स्टोर्ड होएगी वो होएगी half C equivalent multiplied by V का स्क्वायर, यानी कि ये हो गया three by two, half multiplied by three by two multiplied by C V square. So आपकी एनर्जी स्टोर्ड हो गई three by four C V square. तो ये आपकी एनर्जी यहाँ पे स्टोर्ड हो गई। नाउ बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि three by four C V square would be energy stored in the batteries. Now जहाँ तक सवाल है बैटरी ने कितना वर्क डन किया, यहाँ पे एक्सप्लिसिटली नहीं लिखा work done by the battery. Work done by battery जो आपकी एनर्जी स्टोर्ड है उससे ज़्यादा होएगा, बिकॉज कुछ ना कुछ लॉसेज हमेशा होते ही होते हैं जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते। एक्चुअली इसका डबल होएगा। बट इस सवाल का जवाब हम, क्योंकि चार ऑप्शन में यही एक ऑप्शन है, अदरवाइज मेरे हिसाब से तो इसका answer work done by the battery three by two C V square होना चाहिए, जो इसका डबल होएगा। लेकिन यहाँ पे वो ऑप्शन ही नहीं है और uh, मेरा ख्याल है यहाँ पूछा जा रहा है कि एनर्जी कितनी स्टोर्ड होएगी। सो इसका आंसर हम three by four C V square pick कर सकते हैं। So three by four C V square option number B would be the best choice.